हेलो दोस्तों, मैं उमा शंकर आपको अपना channel tricky by US Gupta में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं झारखंड सरकार द्वारा जारी किया गया झारखंड शिक्षक भर्ती से रिलेटेड बहुत ही बड़ा अपडेट लेकर आया हूं, इसीलिए आप वीडियो पर बने रहिएगा। अगर आप यह इस चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आप लोगों को झारखंड शिक्षक भर्ती से संबंधित बहुत ही बड़ा अपडेट देने वाला हूं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, संविदा आधारित शिक्षक चयन प्रक्रिया के आधार पर पीजीटी और टीजीटी का शिक्षक भर्ती निकाला गया है, जिसका लास्ट डेट आपका दस दो दो हज़ार तेईस है। झारखंड सरकार द्वारा हर एक जिला में पीजीटी और टीजीटी की भर्ती के लिए संविदा पर आधारित शिक्षकों का चयन प्रक्रिया स्टार्ट हो गया है। तो चलिए देखते हैं क्या है चयन प्रक्रिया, किस तरह से फॉर्म को फिलअप करना है और क्या रहेगा एजुकेशन और कितना परसेंट मांग रहा है और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स इसमें चाहेगा, इस सब को हम लोग स्टेप बाय स्टेप जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। ये जो देख रहे हैं यह दिनांक दस एक दो हज़ार तेईस को झारखंड शिक्षा पर, परियोजना परिषद के द्वारा यह लेटर जारी किया गया है। इसमें बताया गया है, प्रेषक जसवंत कुमार मिश्र प्रशासनिक पदाधिकारी द्वारा सभी को सूचित किया जा रहा है, अर्थात सेवा में सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी, जिला कार्यालय कार्यक्रम पदाधिकारी, समग्र शिक्षा समग्र झार शिक्षा झारखंड सभी जिला शिक्षा अध्यक्ष को सूचित किया जा रहा है। यहाँ पर देखिए जो विषय में लिखा हुआ, आदर्श विद्यालयों में स्वीकृत पद के विरुद्ध आवश्यकता आधारित रिक्त स्थानों के सापेक्ष अल्पकालीन संविदा आधारित योग्य शिक्षकों हेतु रिक्त पदों पर चयन के संबंध में, अर्थात जो रिक्त स्थान जो है प्रत्येक जिले में उसके लिए संविदा पर आधारित शिक्षकों की भर्ती निकाला गया है। इसमें यहाँ लेटर में बताया गया है, महाशय उपयुक्त विषय के संबंध में अंकित करता करना है कि स्कूल शिक्षा एवं शिक्षता विभाग के द्वारा यह लेटर जारी किया गया है। इसमें प्रशिक्षित पीजीटी और टीजीटी के स्कूल को के लिए विद्यार्थियों अर्थात प्रशिक्षित शिक्षकों का चयन किया जाएगा। इसके माध्यम से यहाँ पर ये बताया गया है। इसके बाद हम लोग सेकेंड पेज में देखते हैं तो सेकेंड पेज में पेज में यहाँ देखिए आप जो देख रहे होंगे यह पेज में यहाँ देखिए कार्यालय जिला पदाधिकारी शिक्षा पदाधिकारी द्वारा यह लेटर विज्ञप्ति संख्या के साथ निकाला गया है। यहाँ पर देख रहे हैं आदर्श विद्यालय योजना अंतर्गत जिला के उत्कृष्ट विद्यालयों एवं प्रखंड स्तरीय आदर्श विद्यालयों में संविदा आधारित शिक्षकों के चयन हेतु आवश्यक सूचना यहाँ बताया गया है। अर्थात पीजीटी के कौन कौन से होंगे और टीजीटी के कौन कौन से सब्जेक्ट में शिक्षकों की यहाँ पर नियुक्ति होने वाली है। यहाँ देखिए जो देख रहे हैं, यहाँ देखिए Hindi, English, Sanskrit, history, geography, economics, math, physics, biology, chemistry के अंतर्गत ये सब पीजीटी के अंतर लिए जाएंगे, जबकि टीजीटी के अंतर्गत Hindi, English, Urdu, Farsi, math, physics, biology, chemistry, geography, history, civics, समाज प्रयोग, Sanskrit, economics, commerce, physical education, home science, total इस सब के अंतर्गत जो सब्जेक्ट बताया गया है इसी सब्जेक्ट के अंतर्गत पीजीटी और टीजीटी लिया जाएगा। इसके साथ ही यहाँ देखिए बता दिया गया है टीजीटी अर्थात पीजीटी के लिए कितना आपको क्वालिफिकेशन चाहिए और कितना अधिकतम होना चाहिए। तो यहाँ देखिए स्नातक शिक्षक पीजीटी शिक्षक हेतु राज्य सरकार या केंद्र सरकार द्वारा विश्वविद्यालय अनुसंधान आयोग द्वारा मान्यता प्राप्त संस्था से संबंधित विषय जिसमें चयन होना हो उसमें न्यूनतम आपको 50% अंक होना चाहिए, जबकि एससी एसटी के लिए 45% अंक निर्धारित किया गया है। इसके साथ ही आपको बीएड भी होना अति आवश्यक है। अगर आप बीएड होते हैं तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, अगर नहीं बीएड होंगे तो आप इस फॉर्म को फिलअप नहीं कर सकते हैं। इसके बाद अगला हम लोग देखते हैं टीजीटी के लिए। तो टीजीटी के लिए भी कुछ नियम निर्धारित किया गया है। इसमें बताया गया है जनरल ओबीसी के लिए ग्रेजुएशन में 45% होना चाहिए, जबकि एससी एसटी के लिए 40% अंकित किया गया है। इसके साथ ही बीएड भी क्वालिफाई होना चाहिए, अर्थात वह पास होना चाहिए। यहाँ पर टीजीटी के लिए बताया गया है। यहाँ पर जो देख रहे हैं उम्र सीमा यहाँ बताया है 21 से लेकर 55 वर्ष तक के उम्र वाले व्यक्ति इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, अर्थात भर सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पर आरक्षण में बताया गया है, तो आरक्षण में बताया गया है चयन में झारखंड सरकार द्वारा जिला स्तरीय नियुक्ति हेतु आरक्षण रोस्टर का पालन किया जाएगा। इसके बाद बताया गया है आरक्षित पदों पर झारखंड में निवास करने वाले विद्यार्थी जिन्हें झारखंड सरकार के अधीन समक्ष प्राधिकरण द्वारा निर्गत आरक्षण प्रमाण पत्र के आधार पर ही आरक्षण का दावा मान्य होगा। इसके बाद यहाँ देखिए पीजीटी और टीजीटी के लिए मासिक वेतन क्या यहाँ देखिए बताया गया है। अगर वह पीडी पीजीटी में क्वालिफाई करते हैं तो उनको प्रति माह सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपया दिया जाएगा, जबकि अगर वे टीजीटी में अप्लाई करते हैं तो छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपया दिया जाएगा। इसके साथ ही यहाँ पर देखिए क्या क्या निर्धारित किया गया है। यहाँ संविदा शिक्षकों को निर्धारित कर्तव्य एवं दायित्व अर्थात क्या क्या करना है। तो नंबर एक में होता है नियमित कक्षा का संचालन, बच्चों के द्वारा किए गए कार्यों की जांच। दूसरा का हो जाता है निरीक्षण कार्य मूल्यांकन। तीसरा का हो जाता है विद्यालय में विभिन्न पाठ्यक्रम को संचालित करने वाली सहायता पुस्तिका के द्वारा पढ़ाना होगा। इसके बाद चौथा चौथा कहता है प्राचार्य द्वारा सौंपे गए सभी कार्य पूरी तरह से करना होगा। इसके बाद देखिए यहाँ पर चयन की प्रक्रिया किस तरह से आपका चयन किया जाएगा यहाँ पर बताया गया है। तो चयन के उपायुक्त अध्यक्ष में गठित चयन समिति द्वारा साक्षात्कार एवं व्यवहारिक कक्षा अवलोकन के आधार पर चयन समिति द्वारा निर्धारित किया जाएगा। अर्थात आप लोग को इंटरव्यू के माध्यम से ही आप लोग का चयन किया जाएगा। इसके बाद निर्देश के अनुसार मेधा सूची के अनुसार किया जाएगा। चयन हेतु समिति का निर्णय अंतिम निर्णय होगा। चयन की प्रक्रिया बिना कारण बताए चयन समिति द्वारा किसी भी समय स्थगित अथवा निरस्त किया जा सकता है। इसके बाद यहाँ देखिए चयन हेतु निर्धारित सत्र शर्तें क्या है, तो सम, सम, संविदा के आधार पर चयनित शिक्षक की स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग सरकार के कल्प कल्पना संख्या छः सौ संतानवे दिनांक पंद्रह तीन दो हज़ार बाईस के अंतर्गत निम्नलिखित शर्तों को यहाँ पर बताया गया है। इस तरह से यहाँ पर जो शर्त है उसको आप देख लीजिएगा, इस तरह से बताया गया है। इसके बाद यहाँ देखिए आपको आवेदन की प्रक्रिया अर्थात आवेदन को आपको कब तक भर देना है, तो दस दो दो हज़ार तेईस तक आपको शाम पाँच बजे तक ही आपको आवेदन को भर देना है। इसके बाद यहाँ पर बताया गया है किस तरह से आपको चयनित किया जाएगा, तो इसमें आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगना है उसको भी बता देते हैं। आपको मैट्रिक का मार्कशीट, इंटर का अर्थात इंटर का मार्कशीट, बीए का मार्कशीट रहेगा, ग्रेजुएशन का मार्कशीट, एमए का मार्कशीट, बीएड का मार्कशीट, जाति, निवास और आप सौ रुपया का जो डीडी बनवाइएगा वो डीडी भी इसमें जमा करना होगा। इसके साथ यहाँ देख रहे हैं इस तरह से यहाँ पर बताया गया है।
इसके बाद यहाँ देखिए आपको फॉर्म होता है, तो अगर आप अच्छी से फॉर्म नहीं भरते हैं तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसीलिए आप अच्छी ढंग से देख लीजिए, वीडियो को बार-बार देख लीजिएगा और अच्छी ढंग से यहाँ पर फॉर्म को फिलअप कीजिएगा। चलिए हम आपको बता देते हैं किस तरह से। यहाँ डिस्ट्रिक्ट बोल रहा है, अर्थात जो भी डिस्ट्रिक्ट के लिए, जिस डिस्ट्रिक्ट से लिए, जिस डिस्ट्रिक्ट में अप्लाई करिएगा वहाँ पर लिख दीजिएगा। मैंने गढ़वा से किया इसीलिए यहाँ पर गढ़वा लिख दिया हूँ। इसके बाद अगला हम लोग स्टेप में देखते हैं तो यहाँ पर देखिए कह रहा है, जो आपको निर्देश बता रहा है वो निर्देश को देखना है। All entries should be made in the capital letter, अर्थात आपको सभी अक्षर को कैपिटल लेटर में ही लिखना है। इसके बाद कह रहा है one form should be used for one post, एक आपको एक फॉर्म को एक ही ए, पोस्ट के लिए भरना होगा। Include attested copy of testimony with which of then, अर्थात इसमें आप जो भी डॉक्यूमेंट्स लगाएंगे वे एक ही पोस्ट के लिए ही होगा। इसके बाद यहाँ जो देख रहे हैं यहाँ पर आपको दिया हुआ है पोस्ट अप्लाइड फॉर, अर्थात जिस जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं वहाँ पर आपको लिखना होगा। जैसे हम पीजीटी के लिए कर रहे हैं तो यहाँ पर हम पीजीटी लिख देंगे। इसके बाद अगला कह रहा है सब्जेक्ट अप्लाइड फॉर, अर्थात पीजीटी में आप कौन सी सब्जेक्ट से अप्लाई करना चाहते हैं वो लिख देंगे। तो चलिए मैंने मैथ लिख दिया, इस तरह से आप मैथ्स लिख दीजिएगा। इसके बाद यहाँ कह रहा है कैंडिडेट्स नेम, नंबर वन में कह रहा है candidates name in capital letter, please keep one box blank between, between first name, middle name and last name. अर्थात इसमें कहा जा रहा है कि आपको जो भी आप अपना नाम लिखिएगा कैपिटल लेटर में लिखना है, और अगर आप इसमें जो भी फर्स्ट सेकेंड फर्स्ट मिडिल और लास्ट नंबर आएगा तो एक गैप छोड़ देना है। तो चलिए मैंने अपना नाम यहाँ पर लिख देंगे U M A S H A N K A R. इसके बाद कुमार लिखना होगा तो आपको एक एक बॉक्स को छोड़कर कुमार आप यहाँ से लिख सकते हैं। इसके बाद अगला देखते हैं तो अगला यहाँ देखिए बोल रहा है फादर्स कैंडिडेट्स, फादर्स या हस्बैंड्स नेम। अगर आपका पिताजी हैं तो पिताजी के भी, पिताजी के पास यहाँ पर आप यस कर सकते हैं, या फिर आपका हस्बैंड होते हैं तो हस्बैंड के पास कर सकते हैं। तो मैंने फादर के कर दिए। इसके बाद फादर्स नेम लिखने के लिए कर रहा है तो यहाँ पर हम लोग फादर्स नेम लिख देंगे। इसके बाद कर रहा है डेट ऑफ बर्थ, अर्थात जो आपका डेट ऑफ बर्थ होगा यहाँ पर आप यहाँ पर डेट लिख दीजिएगा, यहाँ मंथ लिख दीजिएगा, यहाँ पर ईयर लिख दीजिएगा। इसके बाद जेंडर, अगर आप मेल है तो मेल में टिक मार दीजिएगा, अगर फीमेल होंगे तो फीमेल में टिक मार दीजिएगा। इसके बाद आपको यहाँ कह रहा है इकतीस बारह एज, अर्थात इकतीस बारह दो हज़ार बाईस में आपका कितना उम्र हो रहा है उसको कर लेना होगा। अर्थात जितना आपका डेट ऑफ बर्थ होगा इसमें से आप माइनस कर दीजिएगा तो आपको ईयर, मंथ और डे निकल जाएगा।
इसके बाद अगला स्टेप में कह रहा है कैंडिडेट एड्रेस। यहाँ पर आपको अच्छी ढंग से ही अपना एड्रेस को लिखना होगा, क्योंकि अगर आप अच्छा ढंग से यहाँ पर अपना नाम लिख देना है या फादर्स नेम लिख देना है, या एड्रेस में विलेज पोस्ट विलेज लिख दीजिएगा, पोस्ट लिख दीजिएगा, पुलिस स्टेशन डिस्ट्रिक्ट लिख दीजिएगा और स्टेट लिख दीजिएगा। यहाँ पर सिटी में अपना नाम लिख दीजिएगा जो होगा। यहाँ पिन कोड अति आवश्यक है, अपना पिन कोड नहीं छोड़िएगा। यहाँ पर दो नंबर आपको लिखना है, मोबाइल नंबर दो नंबर लिख दीजिएगा। यहाँ पर ईमेल आईडी है, ईमेल आईडी अपना न डाल दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर करेंट फोटो रहेगा और फोटो के नीचे आपका सिग्नेचर रहेगा, आपको सिग्नेचर भी यहाँ पर करना होगा, वो भी सिग्नेचर आपका रनिंग रहेगा। इसके बाद यहाँ जो देख रहे हैं, यहाँ देखिए क्वालिफिकेशन, तो यहाँ पर आपको जो क्वालिफिकेशन है अर्थात यहाँ पर हाई स्कूल का रहा है तो यहाँ पर आप मैट्रिक लिख दीजिएगा। मैट्रिक कब पास किए हैं इसमें यहाँ पर लिख दीजिएगा, अर्थात मैट्रिक में कितना पर, पर कितना नंबर का था तो यहाँ पर 600 नंबर का है तो 600 लिख दीजिएगा। मार्क्स एप्टीट्यूड अर्थात आपने कितना प्राप्त किए हैं तो यहाँ पर आप 500 में से 600 में से जितना प्राप्त किए होंगे यहाँ पर लिख दीजिएगा, उसका परसेंटेज निकाल दीजिएगा। इसके बाद कह रहा है सब्जेक्ट या फिर स्पेशलिस्टेशन, अर्थात आप यहाँ पर आप सब्जेक्ट भी लिख सकते हैं और या फिर आप यहाँ पर जो विषय विशेषज्ञ अर्थात जिसमें अधिक मार्क्स आया है आप उस सब्जेक्ट को यहाँ पर लिख दीजिएगा। इसके बाद during of course in month, अर्थात जो भी आप कोर्स किए होंगे वह ईयर में दिया होगा हुआ होगा उसको आप मंथ में कन्वर्ट करके लिख दीजिएगा। अगर एक साल होगा तो बारह महीना, अगर दो साल होगा तो चौबीस महीना, अगर तीन साल होगा तो आप छत्तीस महीना लिख दीजिएगा। इसके साथ ही आपको जो बोर्ड से आपके मैट्रिक, इंटर और ग्रेजुएशन पास किए होंगे उस बोर्ड का नाम यहाँ पर आप अंकित कर सकते हैं। इसके साथ यहाँ देखिए अगला स्टेप कह रहा है यहाँ प्रोविजनल क्वालिफिकेशन, आप जो क्वालिफिकेशन किए हैं अर्थात बीएड किए हैं तो बीएड में यहाँ पर लिख सकते हैं। इसके बाद जो भी ग्रेजुएशन में होगा। इसके बाद अगला स्टेप हम लोग देखते हैं। अगला स्टेप में यहाँ एक्सपीरियंस कर रहा है, एक्सपीरियंस होगा तो आप एक्सपीरियंस भी लगा सकते हैं। इसके बाद यहाँ टेन ऑप्शन में कह रहा है कि are you available to teach through English and Hindi both, अर्थात आप दोनों मीडियम में जानते हैं तो यहाँ पर यस कर सकते हैं। इसके बाद अगला कह रहा है do you have now of computer application, अर्थात आप कंप्यूटर जानते हैं तो यहाँ पर आपको टिक कर देना है। इसके बाद सोशल कैटेगरी अर्थात S C S T B C M B C या you are हैं जो होंगे उस पर आपको यहाँ पर आपको कैटेगरी को अंकित कर देना है। इसके बाद यहाँ अंडर थिंक है, आप इसको पढ़कर यहाँ पर आपका सिग्नेचर हो जाएगा।
यहाँ आपका सिग्नेचर रहेगा, यहाँ पर जहाँ से स्थान होगा वहाँ पर, इसके बाद यहाँ डेट लिख दीजिएगा, यहाँ पर नाम हो जाएगा, यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर हो जाएगा। इस तरह से आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। I hope यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बेस्ट ऑफ लक।